हेलो दोस्तों, steno help PP में आप सभी का स्वागत है। आज का डिक्टेशन हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा लाल किले की प्राचीर से 15 अगस्त को दिए गए भाषण से लेंगे, जिसकी गति सीमा 80 से 90 के बीच में रखी जाएगी। अगर आपने अभी तक इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया है तो इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और इससे पहले की वीडियो जो हमने राष्ट्रपति जी के अभिभाषण पे भी बनाई थी, उसे भी ज़रूर लिखें, जो आपके स्किल टेस्ट के लिए बहुत आवश्यक होगी। डिक्टेशन लिखेंगे तीन सेकंड के बाद। रेडी, स्टार्ट। मेरे प्यारे देशवासियों, स्वतंत्रता के इस पवित्र दिवस पर सभी देशवासियों को अनेक अनेक शुभकामनाएं। आज रक्षाबंधन का भी पर्व है। सदियों से चली आई यह परंपरा भाई बहन के प्यार को अभिव्यक्त करती है। मैं सभी देशवासियों को, सभी भाई बहनों को इस रक्षाबंधन के पावन पर्व पर अनेक अनेक शुभकामनाएं देता हूँ। स्नेह से भरा यह पर्व हमारे सभी भाइयों बहनों के जीवन में आशा आकांक्षाओं को पूर्ण करने वाला हो, सपनों को साकार करने वाला हो और स्नेह की सरिता को बढ़ाने वाला हो। आज जब देश आज़ादी का पर्व मना रहा है, उसी समय देश के अनेक भागों में अति वर्षा के कारण, बाढ़ के कारण लोग कठिनाइयों से जूझ रहे हैं। कईयों ने अपने स्वजन खोए हैं। मैं उनके प्रति अपनी संवेदनाएं प्रकट करता हूं और राज्य सरकार, केंद्र सरकार, एनडीआरएफ, सभी संगठन नागरिकों का कष्ट कम कैसे हो, सामान्य परिस्थितियां जल्दी कैसे लौटे, उसके लिए दिन रात प्रयास कर रहे हैं।
आज जब हम आज़ादी के इस पवित्र दिवस को मना रहे हैं, तब देश की आज़ादी के लिए जिन्होंने अपना जीवन दे दिया, जिन्होंने अपनी जवानी दे दी, जिन्होंने जवानी जेलों में काट दी, जिन्होंने फांसी के फंदे को चूम लिया, जिन्होंने सत्याग्रह के माध्यम से आज़ादी के बिगुल में अहिंसा के स्वर भर दिए, पूज्य बापू के नेतृत्व में देश ने आज़ादी पाई। मैं आज देश के आज़ादी के उन सभी बलिदानियों को, त्यागी तपस्वी को आदर पूर्वक नमन करता हूँ। उसी प्रकार से देश आज़ाद होने के बाद इतने वर्षों में देश की शांति के लिए, सुरक्षा के लिए, समृद्धि के लिए लक्षावधि लोगों ने अपना योगदान दिया है। मैं आज आज़ाद भारत के विकास के लिए, शांति के लिए, समृद्धि के लिए जन सामान्य की आशाओं, आकांक्षाओं को पूर्ण करने के लिए जिन जिन लोगों ने योगदान किया है, आज मैं उनको भी नमन करता हूँ। नई सरकार बनने के बाद लाल किले से मुझे आज फिर से एक बार आप सबका गौरव करने का अवसर मिला है। अभी इस नई सरकार को दस हफ्ते भी नहीं हुए हैं, लेकिन दस हफ्ते के छोटे से कार्यकाल में भी सभी क्षेत्रों में, सभी दिशाओं में हर प्रकार के प्रयासों को बल दिया गया है, नए आयाम दिए गए हैं और सामान्य जनता ने जिन आशा, अपेक्षा, आकांक्षाओं के साथ हमें सेवा करने का मौका दिया है, उसको पूर्ण करने में एक पल का भी विलंब किए बिना हम पूरे सामर्थ्य के साथ, पूरे संपूर्ण भाव के साथ आपकी सेवा में मग्न हैं।
दस हफ्ते के भीतर भीतर ही अनुच्छेद 370 को हटाना, 35 ए का हटना सरदार वल्लभ भाई पटेल के सपनों को साकार करने की दिशा में एक अहम कदम है। दस हफ्ते के भीतर भीतर हमारे मुस्लिम माताओं और बहनों को उनका अधिकार दिलाने के लिए तीन तलाक के खिलाफ कानून बनाना, आतंक से जुड़े कानूनों में आमूल चूल परिवर्तन करके उसको एक नई ताकत देने का, आतंकवाद के खिलाफ लड़ने के संकल्प को मजबूत करने का काम हमारे किसान भाई बहनों को प्रधानमंत्री सम्मान निधि के तहत नब्बे हजार करोड़ रुपया किसानों के खाते में ट्रांसफ़र करने का एक महत्वपूर्ण काम आगे बढ़ा है। हमारे किसान भाई बहन, हमारे छोटे व्यापारी भाई बहन, उनको कभी कल्पना नहीं थी कि कभी उनके जीवन में भी पेंशन की व्यवस्था हो सकती है। साठ साल की आयु के बाद वे भी सम्मान के साथ जी सकते हैं। शरीर जब ज़्यादा काम करने के लिए मदद ना करता हो, उस समय कोई सहारा मिल जाए, वैसी पेंशन योजना को भी लागू करने का काम कर दिया है। जल संकट की चर्चा बहुत होती है, भविष्य जल संकट से गुजरेगा, यह भी चर्चा होती है। उन चीज़ों को पहले से ही सोच करके केंद्र और राज्य मिलकर के योजनाएं बनाएं। इसके लिए एक अलग जल शक्ति मंत्रालय का भी निर्माण किया गया है। हमारे देश में बहुत बड़ी तादाद में डॉक्टरों की ज़रूरत है। आरोग्य की सुविधा और व्यवस्थाओं की आवश्यकता है। उसको पूर्ण करने के लिए नए कानूनों की ज़रूरत है, नई व्यवस्थाओं की ज़रूरत है, नई सोच की ज़रूरत है। देश के नौजवानों को डॉक्टर बनने के लिए अवसर देने की ज़रूरत है।
उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मेडिकल एजुकेशन को पारदर्शी बनाने के लिए अनेक महत्वपूर्ण कानून हमने बनाए हैं, महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। आज पूरे विश्व में बच्चों के साथ अत्याचार की घटनाएँ सुनते हैं। भारत भी हमारे छोटे छोटे बालकों को असहाय नहीं छोड़ सकता है। उन बालकों की सुरक्षा के लिए कठोर कानून प्रबंधन आवश्यक था। हमने इस काम को भी पूर्ण कर लिया है। भाइयों बहनों, 2014 से 2019 पाँच साल मुझे सेवा करने का आपने मौका दिया। अनेक चीज़ें ऐसी थी, सामान्य मानव अपनी निजी आवश्यकताओं के लिए जूझता था। हमने पाँच साल लगातार प्रयास किया कि हमारे नागरिकों को जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी की आवश्यकताएँ हैं, ख़ास तौर पर गाँव की, गरीब की, किसान की, दलित की, पीड़ित की, शोषित की, वंचित की, आदिवासी की, उन पर बल देने का हमने प्रयास किया है और गाड़ी को हम ट्रैक पर लाए और उस दिशा में आज बहुत तेज़ी से काम चल रहा है, लेकिन वक्त बदलता है। अगर 2014 से 2019 आवश्यकताओं की पूर्ति का दौर था तो 2019 के बाद का कालखंड देशवासियों की आकांक्षाओं की पूर्ति का कालखंड है। उनके सपनों को साकार करने का कालखंड है और इसलिए 21वीं सदी का भारत कैसा हो, कितनी तेज गति से चलता हो, कितनी व्यापकता से काम करता हो, कितनी ऊंचाई से सोचता हो, इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आने वाले पाँच साल के कार्यकाल को आगे बढ़ाने का एक खाका हम तैयार करके एक के बाद एक कदम उठा रहे हैं। स्टॉप।
दोस्तों, हमने और डिक्टेशन लगभग 11 मिनट का बोला है, जो 80 से 90 शब्द प्रति मिनट की गति से बोला है। इस डिक्टेशन को ज़रूर लिखें, क्योंकि इसमें कुछ शब्द वो हैं जो हम रोज़ लिखते हैं और कुछ शब्द ऐसे हैं जो शायद आपके लिए नए हों या मेरे लिए नए हों। सबके लिए कुछ ना कुछ शब्द अलग अलग शब्द नए हों, ज़रूर होंगे। तो इसका अभ्यास ज़रूर करें और इसकी पीडीएफ, डिस्क्रिप्शन की पीडीएफ आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और अगर किसी भी प्रकार के आपके कोई प्रश्न हो या कोई आपकी क्वेरीज हो, उसको आप हमारे व्हाट्सएप में या यहाँ पर कमेंट में आप लिख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर लें, ताकि और लोगों तक भी इस चैनल का लाभ पहुँच सके। धन्यवाद।